दोस्तों 9 अगस्त उन्नीस को अर्जेंटीना के कॉन्कर्डिया शहर से चार बच्चों को एक यूएफओ द्वारा अगवा कर लिया गया था और वो भी ठीक उनकी माँ के सामने। हालाँकि तीन दिनों बाद ये बच्चे सकुशल वापस लौट आए। पहले तो पुलिस को इनके माता पिता एमिलियो और कार्मेन मोलेरो पे विश्वास नहीं हुआ, लेकिन बच्चों के लौट आने के बाद वो लोग मामला रफा दफ़ा करने के चक्कर में लगे रहे। लेकिन कॉन्कोर्डिया पुलिस डिपार्टमेंट का एक इन्वेस्टिगेटर रॉड्रिगो ऑर्टेस उन कुछ लोगों में था जो इस घटना को सच मान रहे थे। रॉड्रिगो के हिसाब से बच्चे झूठ नहीं बोलते और वो भी इस तरह से। अथॉरिटीज ने आठ साल की मारिया, छह साल की एमा, पाँच साल का जॉर्जे और तीन साल के कार्लोस से ज़्यादा जानकारी लेने के लिए काफ़ी बात की थी। घटना के हिसाब से ये चारों बच्चे बाकी बच्चों के साथ घर के बाहर खेल रहे थे। उनकी माँ उस समय घर के बरामदे में ही थी, जब उसे अचानक बच्चों के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी। जब वो दौड़ के बाहर गई तो उसने 25 मीटर व्यास की एक उड़न तश्तरी को बच्चों के पास देखा। वो ज़ोर ज़ोर से अपने पति को बुलाने लगी कि तभी उस यान में से एक बीम निकली और बच्चों को यान के अंदर खींच लिया। ये देख उसकी माँ बेहोशी की हालत में आ गई और उसके पिता जो उसकी आवाज़ सुनकर वहाँ आए थे, उन्होंने उस यान को वहाँ से जाते हुए देखा। अपनी वापसी पे बच्चों ने कहा कि उन्हें गए कितना समय हो गया है, उन्हें नहीं पता क्योंकि उस यान पे उन्हें रात और दिन का पता नहीं चल रहा था। उनके हिसाब से ये यान पे जाने के बाद उन्हें लालार नाम का एक व्यक्ति मिला, जिसने सुनहरे कपड़े पहन रखे थे और चांदी जैसे चमकीले बाल थे। वो उन्हें चाँद और अन्य ग्रहों पर लेके गया था। बच्चों का कहना था कि इस पूरे ट्रिप के दौरान लालार ने उनके साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया। मारिया ने कहा कि उन्हें एक सुनहरे यान द्वारा आसमान में ले जाया गया था और वो खुद भगवान चला रहे थे। एमा के हिसाब से उसे वहाँ के बिस्तर सबसे अच्छे लगे क्योंकि वो बहुत बड़े और मुलायम थे। कार्लोस का कहना था कि उस यान में लाखों बटन्स और लाइट्स थीं और उसे जो चला रहा था उसका सर बहुत बड़ा था और उसकी बड़ी बड़ी पीली आँखें थीं। बच्चों की छोटी उम्र की वजह से उनसे और कष्टदायक सवाल पूछे जाना ठीक नहीं था और अथॉरिटीज कभी भी इस घटना की तह तक नहीं पहुँच पाई। हालाँकि उनके गालों पे खरोचों जानों के निशान साफ़ दिख रहे थे। एक मिलिट्री स्पोक्समैन ने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया कि उनके रडार पे अपहरण के दिन और उनकी वापसी के दिन एक यूएफओ दिखा था। उन्होंने कहा कि यान पे और भी लोग थे, लेकिन वो ललार की तरह चमक नहीं रहे थे। बच्चों को छोड़ने से पहले परग्रहियों ने उनके चेहरे को एक सफ़ेद डंडे से रगड़ा था और उनकी पीठ में कुछ सुइयाँ चुभोई थीं।
एमिलियो और कार्मेन के हिसाब से बच्चे मंगलवार को आ गए थे और उसके पहले पुलिस ने उन्हें काफ़ी ढूंढा और उन्होंने पास के ही एक बेस से हवाई मदद भी ली थी। अगले दिन इन चार बच्चों के माँ बाप उन्हें डॉक्टर के पास ले गए, जिन्होंने ये कंफर्म किया कि उन पे कुछ अजीब सी मेडिकल टेस्ट हुए थे और उन्होंने चारों की पीठ पे सुइयों के निशान भी देखे। इसके अलावा डॉक्टर्स ने और कोई जानकारी नहीं दी। 2010 में कुछ रिसर्चर्स ने ये केस को रीओपन करने की कोशिश की, लेकिन उन्हें मोलेरो फैमिली का कोई पता नहीं चला। लोगों के हिसाब से इस घटना के तुरंत बाद ही मोलेरो फैमिली को वहाँ से कहीं और शिफ्ट कर दिया गया था और उनकी पहचान भी बदल दी गई थी ताकि प्रेस या और कोई उन्हें ढूंढ ना पाए। ये घटना अभी भी बहुत ही कम स्टडी की गई अपहरण की घटनाओं में से एक है। धन्यवाद। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ। नमस्कार।